दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से। चलिए जानते हैं Bihar की ताजा खबरों को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको Bihar की ताजा खबरें रोजाना मिलती रहे। सबसे पहली और बड़ी खबर, भूमिहीन परिवारों के लिए Bihar सरकार का बड़ा फैसला, अब मिलेगा सबको जमीन। सर्वेक्षण एक विशेष एप्लीकेशन के जरिए ये किया जाएगा, जिसे औपचारिक रूप से 25 अप्रैल को लॉन्च किया जाएगा। इसके बाद ये सर्वेक्षण 30 जून तक पूरा कर लिया जाएगा। हालांकि इससे पहले एक विस्तृत अध्ययन किया जाएगा। Bihar के राजस्व और भूमि सुधार विभाग के सचिव जयसिंह के मुताबिक सर्वेक्षण एक विशेष एप्लीकेशन के जरिए किया जाएगा। अगली खबर, गोपालगंज में स्कूल जा रहे नौवीं के छात्र की हत्या, उसकी क्लास में पढ़ने वाले दोस्त ने रोका, फिर चाकू से किया वार। गोपालगंज में नौवीं के छात्र की बुधवार को चाकू मारकर हत्या कर दी गई। पंद्रह साल के प्रतीक की क्लास में ही पढ़ने वाले उसके दोस्त उज्जवल ने उस पर चाकू से वार किया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई। बताया जा रहा है कि प्रतीक स्कूल जा रहा था, रास्ते में उज्जवल ने उसे रोका और चाकू से वार करने लगा। इसके बाद वो चाकू गर्दन में ही छोड़कर भाग गया। दोनों के बीच आपसी विवाद बताया जा रहा है। घटना जिले के बरौली थाना क्षेत्र में प्रेमनगर आश्रम के पास घटी। छात्र की पहचान नगर थाना क्षेत्र के सरैया निवासी प्रतीक कुमार के रूप में की गई है। घटनास्थल पर पहुंची पुलिस जांच में जुट गई है। तीन साल पहले प्रतीक के पिता अजय पटेल की भी चाकू से गोदकर हत्या कर दी गई थी। पिता की मौत के बाद छात्र बरौली थाना क्षेत्र के बतरदे गांव में अपने मामा के साथ रहता था। अगली खबर, Bihar के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के शोरूम में तोड़फोड़। Bihar के पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री तेज प्रताप यादव के औरंगाबाद शहर के कामा विघा मोड़ पर स्थित लारा शोरूम में असामाजिक तत्वों ने तोड़फोड़ की और पथराव किया। विरोध करने पर उन लोगों ने शोरूम के कर्मचारियों के साथ गाली गलौज व दुर्व्यवहार किया। इस मामले में शोरूम के कर्मचारी व रोहतास जिले के संझौली थाना क्षेत्र के मसौना गाँव निवासी अजय यादवेंदु ने नगर थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। इसमें कामा बिघा गाँव के विकास कुमार सिंह और निरंजन कुमार सिंह के अलावे चार अज्ञात लोगों को आरोपित बनाया गया है। अगली खबर, Bihar में शिक्षक नियोजन में बड़ी गड़बड़ी का आरोप, बिना अनुमोदन बांटा नियोजन पत्र। Bihar में शिक्षक नियुक्ति को लेकर सरकार की ओर से नई नियमावली बनने के बाद जिले में गलत तरीके से नियोजन का मामला सामने आया है। मामला प्रखंड शिक्षक नियोजन समिति गायघाट से जुड़ा है। नियोजन इकाई की ओर से फरवरी 2023 में काउंसलिंग करने और उसके बाद मार्च में नियोजन पत्र वितरण करने में गड़बड़ी का आरोप लगाया जा रहा है। इससे शिक्षक अभ्यर्थी में काफी आक्रोश है। विभागीय अधिकारियों का कहना है कि शिकायत मिलने पर कार्रवाई की जाएगी। प्रखंड पंचायत प्रारंभिक शिक्षक नियोजन एवं सेवा शर्त 2008 के अनुसार शिक्षकों को नियुक्त करते हुए स्कूल भी आवंटित कर दिया गया है। आरोप है कि बिना मेधा सूची का अनुमोदन कराए ही इन शिक्षकों का नियोजन कर दिया गया है। यहाँ तक कि इस नियोजन से जुड़ी जानकारी वर्तमान जिला शिक्षा पदाधिकारी और प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को भी नहीं दी गई है। अगली खबर, Bihar में जाति आधारित गणना पर रोक से हाईकोर्ट का इनकार, चार मई को होगी अगली सुनवाई। Bihar में जाति आधारित गणना पर रोक लगाने से पटना हाईकोर्ट ने इनकार कर दिया है। एडमिशन के स्टेज पर अब इस मामले पर अगली सुनवाई चार मई को होगी। राज्य में दूसरे चरण की जाति आधारित गणना शुरू हो गई है। इस संबंध में राज्य सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से सात मार्च दो को जारी अधिसूचना को रद्द करने के लिए लगभग आधे दर्जन अधियाचनाएं पटना हाईकोर्ट में दायर की गई है। मंगलवार को मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति मधुरेश प्रसाद की खंडपीठ ने इस याचिका पर सुनवाई की। कोर्ट ने फिलहाल चार मई को अगली सुनवाई के आदेश दिए हैं। कई वकीलों ने जाति आधारित गणना पर रोक लगाने का अनुरोध कोर्ट से किया था। कोर्ट ने कहा कि इस केस में किसी तरह का अंतरिम आदेश नहीं दिया जाएगा। अगली खबर, नीतीश सरकार का अहम फैसला, अब Bihar में भी होगा डीएनए जांच। नीतीश सरकार के नए फैसले के तहत अब Bihar के मुजफ्फरपुर और भागलपुर में विधि विज्ञान प्रयोगशाला में डीएनए जांच की जा सकेगी। नीतीश सरकार ने मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में कई अहम फैसले लिए और ग्यारह एजेंडों पर अपनी मुहर लगाई। Bihar के लोगों को डीएनए की जाँच के लिए अब Bihar से बाहर जाना नहीं होगा। नीतीश सरकार ने मंगलवार को कैबिनेट की बैठक में एक अहम फैसला लिया है। दरअसल राज्य में हो रहे यौन शोषण से संबंधित आपराधिक घटनाएं, मृतक की पहचान स्थापित करने, बच्चों की चोरी, अदला बदली और पितृत्व मातृत्व के मामले की जांच के मकसद से Bihar राज्य में अब क्षेत्रीय विधि विज्ञान प्रयोगशाला भागलपुर और मुजफ्फरपुर में डीएनए की जांच कराई जाएगी। इसके लिए इन दोनों जिलों में एक यूनिट स्थापित करने के लिए नीतीश कैबिनेट ने मंगलवार को चौदह पदों के सृजन को अपनी स्वीकृति दे दी है। Bihar में डीएनए जांच होने से जांच प्रक्रिया जल्द पूरी होगी, साथ ही लोगों को सहूलियत मिलेगी। अगली खबर, Bihar में ऑनलाइन दाखिल खारिज में बड़े स्तर पर फर्जीवाड़ा। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Bihar में जमीन के ऑनलाइन दाखिल खारिज में बड़े स्तर पर फर्जीवाड़ा चल रहा है, जिसका पर्दाफाश हुआ है। रजिस्टर टू में दर्ज जमीन के रिकॉर्ड को ऑनलाइन करने के दौरान आंखों में धूल झोंक कर खेल किया जा रहा था। अंचल कार्यालयों में खेल वहां तैनात डाटा एंट्री ऑपरेटर और राजस्व कर्मी की मिलीभगत से चल रहा था। जब यह मामला सामने आया तो राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग फौरन एक्शन में आई। विभाग ने उन जमीनों के दाखिल खारिज पर फौरन रोक लगा दी, जिसका रिकॉर्ड ऑनलाइन नहीं है। सिस्टम को लॉक कर दिया ताकि ऐसी जमीन का फिर से कोई कर्मी दाखिल खारिज ना कर दे। वहीं इस पूरे मामले की जांच चल रही है। अगली खबर, मंदिर परिसर का होगा अतिरिक्त विस्तार, विराट रामायण मंदिर का बदला प्लान तीन दशमलव छह सात लाख वर्ग फीट में बनेगा। Bihar के पूर्वी चंपारण के कैथवलिया में विराट रामायण मंदिर का प्लान बदल गया है। अब यह मंदिर दो लाख चौंतीस हजार चौंतीस वर्ग फीट की जगह तीन लाख सड़सठ हजार पाँच सौ वर्ग फीट में बनेगा। यानी अब मंदिर परिसर का एक लाख तैंतीस हजार चार सौ छियासठ वर्ग फीट में अतिरिक्त विस्तार होगा। साथ ही मंदिर की बिल्डिंग भी तीन मंजिला होगी, पहले दो मंजिला बिल्डिंग बननी थी। यही नहीं, निर्माण के लिए अब नए सिरे से देश की किसी बड़ी कंपनी को काम सौंपा जाएगा। इसके लिए सोमवार को टेंडर खुल गया है। पच्चीस अप्रैल को टेंडर फाइनल होगा। फिलहाल देश की छह बड़ी कंपनियां ने टेंडर डाला है। इसमें बनारस में काशी कॉरिडोर बनाने वाली अहमदाबाद की कंपनी प्रहलाद भाई श्रीराम भाई पटेल भी शामिल है। अगली खबर, कैबिनेट की बैठक में प्रस्ताव पारित, अट्ठाईस सौ बत्तीस पीटीसी पास सिपाही भी अब कर सकेंगे केस की जांच। Bihar पुलिस के पीटीसी ट्रेनिंग पास सिपाही भी केस की जांच कर सकेंगे। अन्य राज्यों में यह पहले से लागू है। मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आयोजित कैबिनेट की बैठक में Bihar पुलिस हस्तक उन्नीस सौ अठहत्तर में इसके लिए आवश्यक संशोधन की मंजूरी दी गई है। बैठक में कुल ग्यारह प्रस्ताव स्वीकृत किए गए। बैठक के बाद कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ ने बताया कि पीटीसी ट्रेनिंग पास सिपाही जिनकी अभी कुल संख्या अट्ठाईस सौ बत्तीस है, उनको अब केस की जांच करने की शक्ति दी गई है।
अगली खबर, चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम की कवायद तेज। नई शिक्षा नीति के तहत स्नातक पाठ्यक्रम चार साल का होने वाला है, जिसको लेकर मिथिला विश्वविद्यालय एक प्रारूप तैयार कर रही है। प्रारूप तैयार होने के बाद स्वीकृति के लिए इसे राज्यपाल के पास भेजा जाएगा। मिथिला विश्वविद्यालय में पीजी समाजशास्त्र विभाग में यूजी पाठ्यक्रम सिलेबस को अंतिम रूप दिया जा रहा है। आपको ज्ञात हो कि नई पाठ्यक्रम शिक्षा नीति के तहत चार वर्ष के कोर्स का उल्लेख किया गया था, जिसको लेकर मिथिला विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर ने सभी विभागों के विभाग अध्यक्ष को इस बात के लिए सिलेबस तैयार करने को कहा था। अगली खबर, शिक्षक बहाली के लिए जिले से मांगी रिक्तियां, डीओ ने जारी किया पत्र। Bihar राज्य विद्यालय शिक्षक नियमावली 2023 प्रभावी होने के बाद शिक्षा विभाग पटना ने नियुक्ति की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। शिक्षा विभाग पटना ने जिले के सभी पदाधिकारियों से 20 अप्रैल तक शिक्षकों की पदों की गणना कर उसे समेकित कर भेजने को कहा है, ताकि नए नियमावली के तहत राज्य में कक्षा एक से बारहवीं तक के स्कूली शिक्षकों की नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा गठित आयोग के माध्यम से कराया जा सके। इसी कड़ी में भोजपुर जिला शिक्षा पदाधिकारी अहसन को भी पत्र भेजा गया है। अगली खबर, ट्रांसजेंडर मोनिका दास बनी चुनाव स्टेट आइकन। Bihar की पहली ट्रांसजेंडर पीठासीन पदाधिकारी रही। चुनाव आयोग ने ट्रांसजेंडर को लोकतंत्र में सहभागिता बढ़ाने को लेकर बड़ा फैसला लिया है। आयोग ने ट्रांसजेंडर मोनिका दास को स्टेट आइकन का दर्जा दिया है। मोनिका दास को Bihar का चुनाव स्टेट आइकन बनाया गया है। निर्वाचन प्रक्रिया में ट्रांसजेंडर समुदाय की सक्रिय सहभागिता को सुनिश्चित करने के लिए Bihar में मोनिका दास को स्टेट आइकन बनाया गया है। अगली खबर, मंत्री तेज प्रताप को धमकी, बोले केस वापस ले लो। Bihar के वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव को सोमवार को दो नंबर से धमकी भरे कॉल आए हैं। तेज प्रताप ने इसे लेकर थाने में लिखित शिकायत की है। दरअसल औरंगाबाद में लालू रावड़ी बाइक एजेंसी में एक युवक सर्विसिंग कराने आया था। इसी दौरान उसका स्टाफ से विवाद हो गया। अपने दोस्तों के साथ युवक ने तेज प्रताप की बाइक एजेंसी पर पथराव कर दिया। स्टाफ ने इसकी शिकायत थाने में की। इसके बाद युवक ने मंत्री तेज प्रताप यादव को फोन पर धमकी दी है। ये बाइक एजेंसी नगर थाना क्षेत्र के कामा बिघा के पास है। इस मामले में तेज प्रताप के स्टाफ ने सोमवार को ही थाने में आवेदन दिया था। अगली खबर, Bihar में सबसे धनवान पार्टी है जदयू, खाते में इकहत्तर करोड़। पैसा और पॉलिटिक्स का सीधा संबंध है। लोकसभा चुनाव के ठीक एक साल पहले पार्टियों की माली हालत की पड़ताल बताती है कि Bihar की सबसे धनवान पार्टी जदयू है। विधायकों के हिसाब से सबसे बड़ी पार्टी राजद की आर्थिक स्थिति खराब है। नेतृत्व भी ईडी सीबीआई जांच में घिरा है। पार्टी का बैंक बैलेंस पूछने पर राजद कोषाध्यक्ष सुनील कुमार सिंह ने कहा, शून्य बटा सन्नाटा। भाजपा भले ही देश की सबसे अमीर पार्टी है, खाते में सात सौ बावन करोड़ है, लेकिन बीजेपी की Bihar इकाई में बैंक में सिर्फ अभी इक्यावन लाख है। अगली खबर, कोविड 19 की जांच में लापरवाही बरतने पर होगी कार्रवाई। पश्चिमी चंपारण के डीएम ने जारी किया निर्देश। जिले में कोविड 19 महामारी संक्रमण को रोकने के लिए स्वास्थ्य विभाग और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की आधी अधूरी तैयारी को लेकर डीएम दिनेश कुमार राय ने नाराजगी जाहिर की है। डीएम ने सख्ती दिखाई तो स्वास्थ्य विभाग ने इस महामारी से लड़ने को लेकर फरमान जारी कर दिया है। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अस्पताल से लेकर अनुमंडलीय अस्पताल और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में इलाज कराने आए सभी मरीजों की कोविड जाँच की जाएगी। Civil surgeon doctor Shrikant Dubey ने यह निर्देश जारी किया है।